तो बच्चों हम करने वाले इलेवेंथ क्वेश्चन। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, prove that the bisector of any two adjacent angles of a parallelogram at right angle, parallelogram at are at right angle. इसका मतलब क्या है कि bisector of any two adjacent angles. Adjacent angles क्या होते हैं, ये वाले, ये वाले एंगल और ये वाले एंगल को एडजेसेंट एंगल्स बोलते हैं ना। मैंने आपको बताया था एडजेसेंट क्या होते हैं। देखो ये, ये अगर ये पैरेलल है, ये पैरेलल है और यहाँ से एक लाइन खींच रही है, तो इन दोनों एंगल्स को मैं क्या बोलता हूँ, एडजेसेंट एंगल्स। और हमें पता है कि भाई पैरेललोग्राम में ये दोनों एडजेसेंट एंगल का सम कितना होता है, 180। अगर ये ए है, ये बी है, तो इन दोनों का सम कितना होगा, angle A plus angle B equals to 180 degree, है ना, क्योंकि ये ट्रांसवर्सल है इसके लिए, है ना। तो ये बड़ा इजी होता है, ये मैंने आपको बताया कितने क्वेश्चन हमने कर लिए बड़े मजे में। अच्छा अब क्या कह रहा है, अब ये कह रहा है कि prove that the bisector of any adjacent angle. भाई इसका बाइसेक्टर है कोई और इसका कोई बाइसेक्टर है, ठीक है, बाइसेक्टर है मतलब ये इक्वल हाफ्स में कटेगा, मतलब ये इसके बराबर होगा, ये इसके बराबर होगा, और ये जो मीट करेगा, लेट सपोज ये पॉइंट ओ में मीट कर रहा है, तो ये जो पॉइंट है ओ, ये होगा मेरा 90 डिग्री। ये मुझे प्रूफ करना है, ये मुझे क्या करना है, टू प्रूव। क्या बात है, मतलब एंगल ए ओ बी जो होगा वो 90 डिग्री होगा, ये मुझे प्रूफ करना है जी। ये अभी है नहीं 90, ये अभी 90 नहीं है, ये मुझे प्रूफ करना है, ठीक है। चलो देखते हैं, ये प्रूफ करना है तो कर देंगे। चलो अगर <clears throat> मैं ये बोल सकता हूँ, मैं ये बोल सकता हूँ कि जो एडजेसेंट एंगल्स होंगे, देखिए मैंने अभी आपको बताया कि जो एडजेसेंट एंगल्स का सम होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री, है ना। तो मैं इस पूरे एंगल को लूँगा, ठीक है, अभी तो angle A plus angle B equals to कितना होता है, 180 डिग्री, क्योंकि एडजेसेंट एंगल्स का सम कितना होता है, 180, 180 के बराबर होता है ना। अब ये 180 के बराबर तो मैंने ऐसे करके कर दिया। अच्छा अब मैं क्या करता हूँ, देखिए इसका हाफ है, ये ए का हाफ है, ये पूरा ए का हाफ है, तो मैं यहाँ देखो एक काम कर सकता हूँ कि भाई इस पूरे को मैं हाफ से मल्टीप्लाई कर दूँ, और अगर मैंने इधर ऐसा किया तो भाई मुझे इधर भी हाफ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। तो मैं ऐसा कर देता हूँ, multiply <coughs> both equation by half. ये मैंने क्यों किया, बोथ इक्वेशन बाय हाफ से क्यों किया कि भाई मुझे देख, मुझे क्या चाहिए था, ये, ये हाफ ए का हाफ चाहिए और ये बी का हाफ चाहिए, इसलिए मैंने बोथ इक्वेशन से हाफ से मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये हो जाएगा, आ, देखो angle A upon two plus angle B upon two equals to कितना हो जाएगा ये, 90 डिग्री। तो देखिए ये वाला एंगल, एंगल ये क्या है, हाफ एंगल है, और ये वाले भी हाफ़ एंगल बी है, और ये किसके इक्वल है देखो, ये किसके इक्वल है? मैंने आपको बताया था, ये किसके इक्वल है, ये किसके इक्वल आ गया हमारा? 90 डिग्री के इक्वल आ गया। क्या बात है जी। तो देखो ये मेरा तो मेरे ख्याल से प्रूव हो ही गया है कि भाई मैंने क्या कर दिया कि यहाँ पे हाफ़ किया और यहाँ पे हाफ़ किया और ये किसके इक्वल आ गया? ऑब्वियस सी बात है, किसके इक्वल आ गया? 90 के। तो देखिए यहाँ पे मैं इसको कर लेता हूँ बहुत अच्छे से। तो भाई ये एंगल ए का हाफ़ है और ये है मेरा एंगल बी का हाफ़, ठीक है, जो किसके इक्वल आ गया? 90 के। अब अब देखिए बहुत प्यार से देखिएगा, ये और ये, इन दोनों का सम कितना है? 90 हो गया। कितना हो गया? 90, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इन तीनों का सम निकालना है, ठीक है। तो लेट सपोज़ ये ओ है, ये ए है, ये बी है, ये ए है, ये बी है। तो angle A plus angle B plus angle O equals to 180 degree, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हाफ़ एंगल का हाफ़ और एंगल बी का हाफ़ कितना है? 90 डिग्री है, राइट। तो देखिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ, इन दोनों का अगर मैं एलसीएम ले लूँ तो यहाँ पे देखो अगर मैं बोल दूँ यहाँ टू, तो जाएगा A plus B equals to कितना हो जाएगा? 90 डिग्री। ये इधर जाएगा तो ये हो जाएगा A plus B equals to हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा मेरे पे वन एटी डिग्री, है ना। तो देखो ये वाला एंगल, एंगल ए, ये पूरा एंगल की बात कर रहा है, पर यहाँ पे तो आधा एंगल है। तो मैं क्या करता हूँ, इन दोनों एंगल का सम, देखो अब मैं क्या करने वाला हूँ, इस पूरे ट्राइंगल का सम निकालना है मुझको, है ना। तो मैं क्या करूँगा, देखो angle half A angle half B कितना है, 90 है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, देखो इस एंगल हाफ, ये ए बाई टू है, ये भी है मेरा बी बाई टू, तो इन दोनों के जगह मैं लिख सकता हूँ 90 प्लस और ये वाला एंगल ओ है, एंगल ओ इक्वल्स टू किसके बराबर होगा, 180 के। तो देखो जो एंगल ओ आ गया वो कितना आ गया मेरे पे, 180 eighty minus ninety which is angle O कितना आ गया मेरे पे, 90 डिग्री। तो देखो यही मुझे प्रूफ करना था कि जो ये बीच वाला है ये कितना है, 90 है। तो मैंने कितने इजीली इसको प्रूफ कर दिया है ना। तो देखो मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने हाफ से मल्टीप्लाई किया तो ये हो जाएगा A upon angle A upon two, यहाँ पर plus angle B upon two equals to one eighty upon two, तो जो 90। तो देखो अब मुझे इन इस ट्रायंगल का क्या निकालना है, ये वाला एंगल निकालना है, ये ओ एंगल निकालना था, ये मुझे प्रूफ करना था कि ये 90 है। तो मैंने क्या किया, देखो इन दोनों का सम 90 है, तो इन दोनों का सम 90 प्लस यहाँ पे angle O equals to 180 degree. तो देखो इन दोनों का सम 90 था plus angle O equals to 180 degree, तो जो एंगल ओ आ गया वो 90 आ गया। और यही मुझे क्या प्रूफ करना था, यहाँ पे मुझे प्रूफ करना था इलेवेंथ क्वेश्चन में। कहाँ गया इलेवेंथ क्वेश्चन, हाँ ये वाला मैंने ये प्रूफ कर दिया। तो काफी ईजी था ये। चलो नेक्स्ट।